ताकि आप रेगुलर प्रोडक्शन करते रहें, टीम डेवलप होती जाए और जिम्मेदारी आपकी बनती है जब आप, आपके business का आकार बढ़ता जाए। This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior. Franchisee showroom pan India. Hi friends, आपने business से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस देखे हैं और वीडियोस देख के और समझने के बाद आपने अपने business को शुरू भी कर लिया है। Business शुरू करना एक बात है, लेकिन अब जो दूसरी समस्या है वो दो आपके सामने खड़ी होती है। नंबर वन, जो business आपने शुरू किया है उसको चलाना भी है ताकि वो निरंतर रूप से ठीक तरीके से सुचारू रूप से चलता रहे और अच्छा प्रॉफिट मार्जिन आपको देता रहे। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात, जो business आपने शुरू किया है जिसको आप ठीक तरीके से चला भी रहे हैं या चलाना चाहते हैं, अब उसको बढ़ाना भी है ताकि उसमें आपकी प्रॉफिट रेशो बढ़ती जाए, आपके business का आकार बढ़ता जाए, business की यूनिट्स बढ़ती जाए। ये दोनों ही महत्वपूर्ण काम और जिम्मेदारी आपकी बनती है जब आप business को शुरू कर लेते हैं। तो आज हम बात करेंगे सबसे पहले <clears throat> कि कैसे हम ये अंदाज़ा लगाएं या कैसे हम ये कैलकुलेशन लगाएं कि भैया चलाने पर ध्यान दूं या बढ़ाने पर ध्यान दूं, business को ठीक तरीके से सुचारू रूप से चलाऊं या कब मैं समय निकाल के उसको बढ़ाऊं। तो दोनों के ही पॉइंट्स को हम कंसिडर करेंगे ताकि आप भी आसानी से growth हासिल कर सकें। इसमें सबसे जो इंपॉर्टेंट है ना, वो है आपका time management. क्यों? क्योंकि आपके पास जो business का समय है वो निश्चित आवर्स हैं। एक निश्चित समय आपको मिला हुआ है कि भाई आठ से दस घंटे, दस से बारह घंटे, बारह से चौदह घंटे आप अपने business को चला सकते हैं और बढ़ा भी सकते हैं। अब इसको किस रेशो में डिस्ट्रीब्यूट करें? स्टार्टिंग के फेस पर जब आपका business नया हो तो सेवेंटी थर्टी का रेशो होना चाहिए। मतलब सेवेंटी परसेंट टाइम आपको अपने business को रन करने पर लगाना चाहिए और थर्टी परसेंट टाइम business की growth पर लगानी चाहिए। और जैसे जैसे business में सेटअप बनता जाए, नंबर ऑफ एम्प्लॉयज सेट होते जाएं, टीम डेवलप होती जाए, ये रेशो इसी रेशो में बढ़ता घटता रह सकता है। आने वाले समय में आप फिफ्टी फिफ्टी भी कर सकते हैं, ट्वेंटी फाइव सेवेंटी फाइव भी कर सकते हैं। ये आपके और आपके business की ज़रूरत पर निर्भर करता है। तो सबसे पहली जो इंपॉर्टेंट बात है वो ये ध्यान रखना है कि business को अगर चलाने के साथ साथ बढ़ाना भी है तो business के टाइम को ऐसे मैनेज करना है कि आप कुछ समय चलाने और कुछ समय बढ़ाने पर लगाएं। आज इसी विषय पर हम लोग चीज़ों को समझेंगे। तो बात करते हैं सबसे पहले आपका जो business है उसमें रेगुलर सेल आनी चाहिए। रेगुलर सेल लाने की जिम्मेदारी एक business ओनर की है, क्योंकि आप एक स्मॉल स्केल business कर रहे हैं तो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके ऊपर है। पर ध्यान रखिए पूरा का पूरा business जिस चीज़ पर खड़ा है और वो है सेल, इसीलिए रेगुलर सेल आपके पास आती रहे उसके लिए क्या-क्या strategy आपको बनानी है, क्या-क्या प्लान आपको बनानी है, कौन-कौन सी marketing strategy आपको डेवलप करनी है, कैसे कस्टमर से रिलेशन डेवलप करने हैं, इस पर आपको फोकस करना है ताकि रेगुलर सेल आपके पास निरंतर आती रहे। और रेगुलर सेल भी तीन तरह की होती है। एक वो जो नए और यूनिक क्लाइंट आपके पास आए हैं, पहली बार आपके पास आए हैं।
एक वो जो आपके ऑलरेडी एग्जिस्टिंग क्लाइंट हैं, जो आपको रेगुलर रेकरिंग रेवेन्यू मॉडल के रूप में आपको रेगुलर ऑर्डर्स देते रहते हैं, और तीसरे वो जो रेगुलर क्लाइंट ने आपको रेफरेंसेस दिए हैं। तो तीनों तरह की सेल को मेंटेन करना, तीनों तरह के क्लाइंट्स को मेंटेन करना आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। उसके बाद रेगुलर प्रोडक्शन। कई बार क्या होता है, बहुत सारे लोग तो ट्रेडिंग करते हैं तो वहाँ प्रोडक्शन की प्रॉब्लम ही नहीं है, लेकिन अगर आप किसी चीज़ का प्रोडक्शन भी कर रहे हैं, मतलब manufacturing भी कर रहे हैं, तो आपकी सेल के हिसाब से आपका प्रोडक्शन रेगुलर होना चाहिए, क्योंकि sales का वॉल्यूम कम और ज़्यादा तो हो जाता है, लेकिन प्रोडक्शन की एक लिमिटेड कैपेसिटी होती है। अगर आपके पास सेल कम होगी तो आपका ऑटोमेटिकली प्रोडक्शन घट जाएगा, और प्रोडक्शन घटेगा तो माल की लागत बढ़ जाएगी, क्योंकि फिक्स खर्चे तो उतने ही रहने वाले हैं, उतना ही स्टाफ आपके पास रहेगा, उतना ही रेंट आपको देना है, उतना ही इलेक्ट्रिसिटी बिल आ रहा है, उतना ही आपका ऑफिस मैनेजमेंट का खर्चा है, तो वो खर्चे फिक्स रहने वाले हैं। इसीलिए रेगुलर सेल मेंटेन करना बहुत ज़रूरी हो जाता है जब एक स्मॉल स्केल business होता है, ताकि आप रेगुलर प्रोडक्शन करते रहें। उसके लिए ज़रूरत क्या है, वही बात, focus on the existing client and new client, और उनकी रिक्वायरमेंट, उनकी सेल से संबंधित कोई प्रॉब्लम, उसका सॉल्यूशन, उनकी क्वेरीज, तो वो सारी चीज़ें करना आपका काम है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है रेगुलर business को चलाने के लिए, वो है finance management. Finance management <clears throat> friends, finance management का मतलब ये नहीं कि पैसे आपके पास हैं business में। फाइनेंस मैनेजमेंट का मतलब है आप अपने business के बजट को कैसे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, कितना sales पर फोकस करने के लिए इन्वेस्ट करेंगे, कितना आपके ऑपरेटिंग कॉस्ट पर इन्वेस्ट करेंगे, प्रोडक्शन में कितना कितना रॉ मटेरियल आना है, किस किस वेंडर को पेमेंट करनी है, इस पूरे के पूरे फाइनेंस का मैनेजमेंट करना भी आप ही की जिम्मेदारी बनती है। और आप जब ये ठीक तरीके से करेंगे तभी business तेजी से आगे भी बढ़ेगा। <clears throat> नेक्स्ट, एडमिनिस्ट्रेशन। क्या है कि एक स्मॉल स्केल business ओनर के पास ना सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं, और जरा भी उसका एडमिनिस्ट्रेशन गड़बड़ाया तो वहीं उसका business मिसमैनेज होना शुरू हो जाता है। इसीलिए एडमिनिस्ट्रेशन से संबंधित आप अपनी धीरे धीरे टीम डेवलप करें और इस टीम के माध्यम से अपना पूरा का पूरा business का सिस्टम ठीक सुचारू रूप से चलाने पर आप निरंतर प्रयास करें। साथ में आफ्टर सेल सर्विस ध्यान रखिए, रेगुलर सेल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है आफ्टर सेल सर्विस। बहुत सारे बिजनेसेस में आफ्टर सेल सर्विस दी जाती है, और अगर आपकी आफ्टर सेल सर्विस बहुत अच्छी है तो आपका क्लाइंट आपको न्यू ऑर्डर दोबारा देने की पॉसिबिलिटी भी रखता है। साथ साथ जब आफ्टर सेल सर्विस अच्छी होगी तो वो आपको रेफरेंसेस या रेफरल्स देने का भी प्रयास करता है, जिसकी वजह से आपका प्रॉफिट रेगुलर आपको मिलता रहता है और प्रॉफिट जनरेशन जो है वो ठीक सेम स्लैब में लगातार चलता रहता है। जिस रेशो में खर्चा बढ़ता है उसी रेशो में आप सेल बढ़ाने का प्रयास करते हैं, और जिस रेशो में सेल बढ़ाने का प्रयास करते हैं उसी रेशो में आपका प्रॉफिट भी बढ़ता है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है अपने business को रेगुलरली मेंटेन करने के लिए। लेकिन अगर आप business को रेगुलर मेंटेन करने के साथ साथ growth पॉसिबिलिटीज़ पर भी जाना चाहते हैं तो आपको कुछ अलग पॉइंट्स को कंसीडर करना होगा, और वो पॉइंट्स क्या हैं इस पर हम बात करते हैं। रेशियो ऑफ time management तो मैंने आपको बता ही दिया कि भाई सेवेंटी थर्टी भी हो सकता है, सत्तर प्रतिशत समय आप business को चलाने पर लगाते हैं, तीस प्रतिशत उसको बढ़ाने पर लगाते हैं, या फिफ्टी फिफ्टी भी हो सकता है।
या फोर्टी सिक्सटी भी हो सकता है। ये डिपेंड करता है <clears throat> कि किस समय पर आपका business किस लेवल पर चल रहा है, तो आपको कितना समय अपने एग्जिस्टिंग business को मैनेज करने पर लगाना है और कितना बढ़ाने पर लगाना है। Sales growth strategy, देखिए रेगुलर सेल करना एक बात है। आपने देखा होगा बहुत सारे शॉपकीपर जो होते हैं वो सुबह शॉप पर आते हैं, बैठते हैं और शाम तक सेल करते हैं, वो रेगुलर sales का पार्ट है। लेकिन sales growth strategy का मतलब है ऐसे नए नए तरीके अपनाना ताकि आप नई सेल को भी ग्रैब कर सकें। जैसे मान लीजिए आप दिल्ली टेरिटरी में काम करते हैं तो आप कैसे हरियाणा मटेरियल भेज सकते हैं, कैसे पंजाब भेज सकते हैं, कैसे राजस्थान भेज सकते हैं, कैसे नियर बाय एरिया के अलावा इंडिया के अलग अलग राज्यों में भेज सकते हैं, कैसे आप अपने business को ऑनलाइन ले जाकर सोशल मीडिया के ज़रिए या ई कॉमर्स के ज़रिए नई नई sales की strategy को डेवलप करना। जब आप नई नई sales की strategy को डेवलप करेंगे तो आपका business growth पर जाना शुरू हो जाएगा। उसके बाद प्रोडक्शन मैनेजमेंट प्लान या प्रोडक्शन मास्टर प्लान क्या होता है, <clears throat> जैसे ही आपका sales वॉल्यूम बढ़ता है ना, तो उस sales की वॉल्यूम को पूरा करने के लिए आपको प्रोडक्शन बढ़ाना पड़ता है। पर प्रोडक्शन बढ़ाने का मतलब ऐसा नहीं है इंस्टेंट आपके पास छः मशीन है, आपने दो मशीन और खरीदी, प्रोडक्शन बढ़ जाएगा। आपको उसकी एक प्लानिंग करनी होती है। आपको एक्स्ट्रा स्पेस चाहिए, आपको एक्स्ट्रा वर्किंग कैपिटल चाहिए, आपको एक्स्ट्रा एम्प्लॉय चाहिए, आपको एक्स्ट्रा रॉ मटेरियल चाहिए। तो इन सब चीज़ों की आपको प्लानिंग करनी होगी और ये काम तभी संभव है जब आप sales growth strategy पर ध्यान दें। इसीलिए sales की तीन चार बातें मैं आपको बता रहा हूँ जो आपको इंप्लीमेंट करनी है। Number one, try to find out new buyer, नए बायर ढूंढें। Try to enter in new city या न्यू स्टेट या न्यू कंट्री, नई सिटी में, नई स्टेट में, नई कंट्री में अपने प्रोडक्ट या business को लेकर जाएं। इसके अलावा go with e commerce websites, कि आप ई कॉमर्स वेबसाइट्स के साथ मिलकर काम करें। Start online selling, online sell करना भी आप शुरू कर सकते हैं। और do some advertisement and launch some schemes on social media platform, जहाँ से डायरेक्ट कस्टमर आपके पास आए। तो ये sales growth strategy का पार्ट है। sales बढ़ेगी तो मास्टर प्लानिंग आप प्रोडक्शन के अपने आप कर लेंगे, बहुत आसान होता है, क्योंकि आप पहले भी तो एक सेटअप लगाए बैठे हैं, अब सेटअप का आकार ही तो बड़ा करना है और वो sales बड़ी होगी तो अपने आप हो जाएगा। मैनेजमेंट प्लानिंग, फ्रेंड्स बड़े बड़े sales टारगेट को पूरा करने के लिए ना मैनेजमेंट की टीम भी बड़ी करनी होती है, जिसमें आपके sales के लोग हो गए, marketing के लोग हो गए, मैनेजमेंट के लोग हो गए, एडमिनिस्ट्रेशन के लोग हो गए, प्रोडक्शन के लोग हो गए। तो आपको पूरा मैनेजमेंट की प्लानिंग करनी होगी। ध्यान रखिए, जब आप प्रोडक्ट को सेल करते हैं ना तो उसको प्रोडक्ट सेलिंग कहते हैं, लेकिन आप business को स्केल अप करते हैं तो पीपल मैनेजमेंट आपको आना जरूरी है। तो ये पीपल मैनेजमेंट का पार्ट हो गया। Growth ऑफ टीम, अब ये टीम पूरी की पूरी टीम ग्रो होनी चाहिए। कहते हैं ना कि अगर अभी हाथ है, अगर एक अंगूठा बढ़ने लग जाए तो हम एक विकृति के शिकार हो जाएंगे, लेकिन अगर सारी उंगलियां एक अनुपात में बढ़ रही है, पूरी बॉडी एक रेशो में बढ़ रही है, तो कहते हैं कि हमारी growth हो रही है। तो आपको क्या करना है, आपकी टीम की growth करनी है। टीम की growth के लिए इंपॉर्टेंट है उनकी एफिशिएंसी को बढ़ाना, उनकी कार्यक्षमता को बढ़ाना। नंबर ऑफ एम्प्लॉय बढ़ाना केवल संभव नहीं है, या केवल नंबर ऑफ एम्प्लॉय बढ़ाकर आप प्रोडक्शन बढ़ा लेंगे, business बड़ा कर लेंगे, संभव नहीं है। अपनी टीम की एफिशिएंसी को बढ़ाना भी growth strategy का ही पार्ट है।
Innovation and research and development. Friends ध्यान रखिए, आप जिस इंडस्ट्री में है ना उसमें आपका कॉम्पिटिटर नई नई चीज़ों को इंट्रोड्यूस कर रहा है, नए नए प्रोडक्ट्स निकाल रहा है और उन नए प्रोडक्ट्स को इनोवेट करने के लिए वो रेगुलर रिसर्च एंड डेवलपमेंट कर रहा है। और रिसर्च एंड डेवलपमेंट में केवल नए प्रोडक्ट नहीं, आपके एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट में भी क्या-क्या नया इनोवेशन हो सकता है, कैसे उसकी कॉस्ट कम हो सकती है, कैसे उसकी क्वालिटी और बेटर हो सकती है, कैसे वो कस्टमर फ्रेंडली हो सकता है, इन सभी चीज़ों पर काम करना होता है। और जो कंपनीज ये काम करती हैं वही कंपनी अपने business को growth की ओर ले जाती है। उसके अलावा reinvestment of profit in business. एक स्मॉल स्केल business ओनर की सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता है क्या है? वो जितना भी पैसा business में कमाता है, फॉर एग्जाम्पल उसके business का प्रॉफिट एक लाख रुपए है, तो वो एक लाख रुपए पर मंथ घर ले जाता है। कभी डेढ़ लाख कमाया तो वो घर ले जाएगा, दो लाख कमाया वो घर ले जाएगा। और फिर जब business में कैपिटल की जरूरत पड़ती है, फंड्स की जरूरत पड़ती है, तो वो पैसा घर से लेकर आता है। फिर उसका प्रश्न ये होता है पैसा तो मेरे घर से लग रहा है, है ना। तो ये समस्या एक स्मॉल स्केल business ओनर के साथ होती है। करना क्या है, अपने प्रॉफिट का मिनिमम ट्वेंटी परसेंट से थर्टी परसेंट री इन्वेस्ट करें अपने business में। या जो बड़ी कंपनीज होती हैं वो क्या करती हैं, वो सबसे पहले आइडेंटिफाई करती हैं उनके सीईओ या कंपनी के ओनर को कितनी सैलरी चाहिए। वो दोनों आइडेंटिटी को अलग रखते हैं, owner of the company and company. आपकी सैलरी कितनी होनी चाहिए, इसकी कैलकुलेशन का सीधा फार्मूला है। वैसे तो हर व्यक्ति को लगता है कि मेरी सैलरी इतनी होनी चाहिए, एक लाख होनी चाहिए, पाँच लाख होनी चाहिए, दस लाख होनी चाहिए, जितना मैं प्रॉफिट कमाता हूँ उतनी मेरी सैलरी होनी चाहिए। नहीं, आपकी कंपनी में जो आपका एम्प्लॉय सबसे हाईएस्ट सैलरी ले रहा है उसकी सैलरी में बीस परसेंट और जोड़ दो, जितनी आपकी एफिशिएंसी है इतनी ही आपकी सैलरी होनी चाहिए और इतने ही पैसे आपको अपने business में से निकालने हैं पर मंथ, और बाकी का सारा का सारा पैसा री इन्वेस्ट करना है। और जब आप री इन्वेस्ट करेंगे तो आपका business growth की ओर जाएगा। इसके अलावा और बहुत सारे तरीके हैं अपने business में, franchise, dealership, distributorship, C and F, super stockist के मेथड को डेवलप करके business के एसोसिएट पार्टनर्स को जोड़कर business को एक्सपेंशन की ओर ले जाएं। सबसे पहले ज़रूरत है business को ठीक तरीके से चलाने की और चलते हुए business को आगे बढ़ाने की। इसके अलावा business से रिलेटेड आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो वो कमेंट बॉक्स में हमें लिखें। इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।